हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल AYURVEDIC TIPS में आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको लीवर के बढ़ने पर अपनाया जाने वाला एक बहुत ही आसान आयुर्वेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूं। प्रयोग को बताने से पहले दोस्तों मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही में दोस्तों नीचे दिए गए बेल आइकन को आप दबाना ना भूलें ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों वैसे तो लीवर के बढ़ने पर अक्सर लोग बहुत सी दवाइयों का सेवन करते हैं, जिनका सेवन वो एक लंबे समय तक करते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक दवाइयों के सेवन से आपके शरीर पर भी गहरा असर पड़ता है। इससे शरीर की किडनी भी बहुत प्रभावित होती है। परंतु क्या आप जानते हैं कि आप बिना किसी दवाइयों का सेवन किए बिना बढ़ते हुए लीवर को फिर से ठीक कर सकते हो, यानी कि उसे फिर से सामान्य रूप में ला सकते हो, और ऐसा करना बहुत आसान है। इस प्रयोग के लिए आपको चाहिए सिर्फ और सिर्फ पका हुआ पपीता। जी हाँ, सिर्फ पपीता चाहिए आपको। आपको करना क्या है, हर रोज आपकी दिनचर्या में कम से कम दो बार पका हुआ पपीता का सेवन करना है। इसके सेवन करने से ना तो आपके शरीर पर कोई बुरा प्रभाव पड़ेगा और ना ही आपके शरीर के किसी अंग को हानि होगी। एक बार में आप 300 से 350 ग्राम पका हुआ पपीता का सेवन करें। स्वाद को बढ़ाने के लिए आप काली मिर्च या फिर सेंधा नमक का भी प्रयोग कर सकते हो। इसके सेवन से और भी फायदे होंगे। इससे खट्टी डकारें और पेट की जलन में भी आपको राहत मिलेगी, यानी कि ये हर तरह से आपको फायदा ही फायदा पहुंचाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।